प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल एंड प्रेस दी बेल आइकन आज मैं आपको ड्रामा सीडियल एदिल तू बता कि आज की एपिसोड का रिव्यू दोंगी और नेक्स्ट आने वाले एपिसोड का प्रोमो बताऊंगी आज की एपिसोड में दिखाया जाता है कि आनम बैंक जाती है और वहां जाकर सारी डिटेल्स लेती है कि एसन ने कितने पैसे लोन लिये थे और सारा सिस्टम क्या था तो उसको बताया जाता है कि 50 लाख रुपया एसन ने लोन लिया था जो जिसकी एदाएगी अब आपको करना होगी अगर आपके पास पैसे नहीं है तो आप अपना घर बेच कर भी हमें ये कीमत अदा कर सकती है जिस पर अनम कहती है लेकिन मैं पिर अपना घर छोड़ कर कहा जाऊंगी और पिर जब घर आती है तो बहुत ज़दा प्रिशान होती है अतना प्रिशान होती है कि फिर मुनवर को काल करती है और उससे कहती है कि कोई घर देखतो जहां पर हम लोग शिफ्ट हो जाये जिस पर पहले तो मुनवर हामी भर देता है लेकिन जब घर जाकर महरीन को बताता है तो महरीन उसे ऐसा करने चाचु क्यों नहीं आ रहे जिस पर अनम जवाब देती है कि पता नहीं बेटा वो तो हमारी काल भी अटेंड नहीं कर रहे अब और फिर कहती है अच्छा तुम लो बैठो मैं भी आती हूं और कोई भी आया तो तरवाजा मत खोलना और वो इंटर्वियू के लिए चली जाती है जब अनम को बुलाया जाता है तो उससे पूछा जाता है कि आपने पहले कभी जोब की है जिस पर वो कहती है कि नहीं मजबूरी के तहत करना पड़ रहा है मेर होगा जिस पर अनम कहती है कि पे कुछ और बढ़ सकती है जिस पर उसको जवाब दिया जाता है कि नहीं यह असूल के खिलाफ है कि किसी की पे बढ़ाना या कम करना जिस पर अनम कहती है चले ठीक है फिर उससे कहा जाता है कि अच्छा सुने हमारे पास एक और जोब है उसक कर आपको जवाब दूँगी फिर घर आती है तो प्रॉप्री टीलर को काल करती है और उससे कहती है कि आप ने घर का कहा था जिस पर वो जवाब देता है जी मैं कल ही एक पार्टी को ले आऊंगा अगर उनको आपका घर पसंद आ गया तो अच्छी कीमत पर सेल करवा जिस पर हो कहता है हन्जी ठीक है मैं इसका भी कोई हल निकालता हूं और फिर वो अपने एक जानने वाले आत्मी को काल करता है और उससे कहता है कि एक बेवा ओरत है जिसके लिए हमें घर देखना है तो वो हामी भड़ता है कि हाँ ठीक है मेरी नजर में एक दो घर है मैं वो दिखा दूँगा फिर दिखाया जाता है कि एनम बहुत ही परिशान होती है और बच्चे भी बहुत ज़दा परिशान होते है सिद्रा और सवेरा रो रही होती है और रोहान उनको दिला से दे रहा होता है कि तुम्हारा भाई ये भी तुम्हारे पास है जिस पर सिद्रा कहती है कि कितना अर्सा होगी हम लोगे घुमने नहीं गए जिस पर सवेरा कहती है कि अब घुमने में मज़ा भी नहीं आएगा और वो पुरानी बाते याद करते हैं किस तरह पापा हमारी हर खुआश पूरा करते थे और वो कहते थे कि हमारे बच्चों के दिल में किसी किसम का कोई कोफ ना हो जिस पर रोहान कहता है तुम लोग फिकर क्यों कर रहे हो मैं हूँ ना तुम्हारा बड़ा भाई मैं तुम लोग का ख्याल रखूँगा तो सिद्रा कहती है जिस तरह हमारे पापा रखते थे उसी तरह जिस पर रोहान उनको मिलता है और उन्हें प्यार करता है फिर दिखाया जाता है कि रोहान अपनी मां से पुछता है कि मामा एहमद अब खीक है जिस पर अनम कहती है कि पता नहीं बेटा तुम्हारे चाच्चु ने तो मेरी काल यह डन नहीं की कि कहीं हम उन पर बोज ना बन जाएं फिर हमें कैसे पता चलेगा कौन ठीक है और कौन ठीक नहीं है दूसरी तरफ नर्गिस एक और मुहले में रहने वाली अजीब सी शोक सी बत्तमी सी लड़की दिखाए गई है जो घुसे में अपने घर आती है और अपने शोहर से कहती है कि उसकी हिम्मत कैसे हुई मेरे रहिस को हाथ लगाने की मैं उसके हाथ न तोड़ दूँ जिस पर उसका शोहर कहता है कि जब वो स्कूल जाएगा तो मार तो खाय गाई जिस पर नर्गिस कहती है कि ऐसे कैसे मार खायगा मैं उस टीचर की हाथ तोड़ दूँगी जिस पर उसका शोहर कहता है कि बच्चे तो शरारती होते हैं वो तो मार नहीं खायेंगे तो सीधे कैसे होएंगे स्कूल जाएंगे टीचर से मार खाएंगे तब ही तो उन्हें अकल आएगी जिस पर नर्गिस कहती है फबरदार जो मेरे बच्चे के बारे में ऐसे कहा वो जो टीचर है वो शेतान है वो ऐसे कैसे मेरे बच्चे पर हाथ उठाएगी मैं ऐसा कभी नहीं होने दूंगी जिस पर उसका शोर कहता है अगर तू स्कूल गई होती तो सबसे जादा तूझे ही मार पड़ती जिस पर नर्गिस कहती है ऐसे कैसे मुझे मार पड़ती मैं उसका मूना नोच लेती फिर दिखाया जाता है कि अनम को जो घर दिखाया जाता है वो नर्गिस के शोहर का होता है जब अनम वो घर देखती है तो अनम का दिल बहुत ज़्यादा खराब होता है जब घर जाती है तो बच्चे पूछते है मामा वो घर देखने में कैसा है जिस पर अनम कहती है बस वो घर है देखने में कैसा है कि क्या बात है जिस पर बच्चे कहते हैं कि अच्छा वो इस घर जैसे है जिस पर अनम कहती है नहीं बिलकुल भी नहीं इस घर जैसा उसके बस दो रूम्स है चोटा सा घर है वो और बस जिस पर सिद्रा कहती है अच्छा जिस तर अमने इस घर को सजाया वे हम उसको भी ऐसे ही करेंगे जिस पर अनम कहती है हाँ देखा जाएगा फिर दिखाया जाता है कि रोहांत पुछता है माम हम शिफ्ट कब हो रहे हैं तो अनम कहती है बिटर हम सुबाए शिफ्ट हो जाएंगे अगले दिन दिखाया जाता है कि सारी चीज़ें पैक करो और कुछ बहर रहना हुट है और बच्चे वह घर देकर हमocy के Ini ये घर तो बहुत गंदा है जिस पर अनम कहती है कोई भी घर अच्छा ये बुरा नहीं होता रहने वाले लोगों से फ़र्क पड़ता है जिस पर बच्चे कहते हैं तो फिर सब ऐसे क्यों कहते हैं आपको अच्छा घर लेकर देंगे तो अनम कहती है पता नहीं बेटा ये तो लोगों की अपनी जहनियत होती है उनकी पसंद होती है उन्हें जैसा पसंद है और पिर सिद्रा को पुछती है और पिर अंदर रूम में चले जाते हैं बच्चे अपना घर देखने दूसरी द्रफ दिखाया जाता है कि महरीन को अनम कॉल करती है और बताती है कि हमें घर मिल गया है और महरीन कहती है अच्छा ठीक है भाबी मैं मुनवर को सारी बात बता दूँगी फिर दिखाया जाता कि मुनवर पुछता है कि किस की कॉल थी जिस पर महरीन बताती है कि भाबी की कॉल थी बता रहीं थी घर मिल गया है चलो अच्छा ही हुआ जिस पर मुनवर कहता है हाँ अच्छा ही हुआ लेकिन अब मैं भावी को मुह कैसे दिखाऊंगा कि उन्होंने मुझे एक ही काम दिया था वो भी मैं ना कर सका जिस पर महरीन कहती है कि अच्छा हुआ कि तुमने के काम नहीं किया वरना उन सब का सारा काम सारे जिम्दारी हमें उठानी पड़ती अगर वो अपने बच्चों समेटा जाती तो हमने क्या कर लेना था चार चार लोगों का बोज हमने कैसे उठाना था मेरे साथ रहोगे तो सब कुछ बेहतर रहेगा जिस पर मुनवर कहता है सारी जिनकी तुमारे साथ है तो वो कहती है तो क्या खुश नहीं हो इस पर मुनवर कहता है मैं ये सोच रहा था कि मैंने अच्छा नहीं किया मुझे भाबी की ये बात मान लेनी चाहिए थी जिस पर महरीन कहती है कोई जरूरत नहीं है तो मुनवर कहता है तुमने देखा नहीं था जब हमारे बेटे का एकसिडेंट हुआ था तो भाई ने सारा बिल होस्पिटल का दिया था जिस पर महरीन कहती है कि फिर से तुम्हारे भाई के बाते शुरू करके बैठ देखो तुम्हारा भाई मर गया रिष्टा खतम अब भाबी जाने और उनके बच्चे जाने हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है तुम उनकी टैंचन में ज्यादा पतले होने की जुरूत नहीं है तुमें तो ये था आज का एपिसोड तो वीवर्स अब आपके ख्याल में वो नर्गिस अनम की जिंगी में और जहर घोलेगी या फिर उनकी मदद करेगी या अनम को कोई अच्छी नोकरी मिल पाएगी अपना घर सही तना चला पाएगी अपनी कीमती रायका इजार कमर्सक्शन में जरूर कीजिएगा हमारी वीडियो पसंद आये तो लाइक करें औ था है में बानग कुन और टार सहीं और लेगी आधष और उनकी का अक्टिएगे अच्छी की में स कारें ऐजा सरी अच्छी टरीचे दो बारा आएगी धट hypoth झाम कीमता गि ट्यक्छी तो अफिस आयम में कीमता और फिपके अटाबस कार्णका रानकी अटार से थाचेड़ लड़ाई प्रवाद से मार कर सकते हैं कर दो कर दो हुगग कर दो झाल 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 झाल